हाँ, और एक चीज और इनको बना दूं, जो ये बोल रहे हैं ना कि हर गांव में दस मंदिर है, इनको पता नहीं होगा। आप इतिहास उठा के पढ़िएगा, पता नहीं आप मदरसे में पढ़े या कहाँ है। Temples were the centre for the innovation, scientific innovation. Zero की खोज हुई, उसको खोज करने वाला भी टेम्पल से जुड़ा था। सुश्रुत जिसको फादर ऑफ सर्जरी बोलते हैं, उनकी पूरी वेशभूषा साधुओं की थी। सबसे पहले तो मैं ये बोलूंगा, अरे हुजूर वाह ताज मत कहिए, और ये प्रोग्राम देखने के बाद लोग वाह ताज कहना बोल दे, भूल जाएंगे।
जी।
भाई इतनी छोटी उम्र में चौदह बच्चे जो लगातार पैदा कर दे, तो वाइफ का दर्जा है कि सेक्स स्लेव का दर्जा है, आप मुझे ये बताइए।
तो ताज महल कोई फखरिया चीज नहीं है, ताज महल लाखों हिंदुस्तानियों की कब्र है।
ये सिर्फ औरत को, सिर्फ औरत को प्यार नहीं, सेक्स करने की मशीन समझते हैं हर।
और खूबसूरती की आप बात करेंगे तो हजारों साल पुराने इंडिया के मंदिरों में जाके देखें, अकल हैरान रह जाती है कि हजारों साल पहले जब टेक्निक्स नहीं थी तब इन्होंने ये बड़े-बड़े मंदिर और बड़ी-बड़ी जो चीजें बनाई हैं वो कैसे बना ली।
एक और मैं बोलूंगा, टीवी डिबेट में यहाँ के जो मौलाना वगैरह आते हैं ना, उनसे पूछते हैं जब औरंगजेब की बात होती है, देखिए ये ये मास्क कैसे करते हैं कि बोलते हैं कि औरंगजेब कौन था, अरे जी वो हमारा वली था, वली। इन इन बेवकूफों को ये बताओ कि भारत की भूमि पे एक ही बलि पैदा हुए हैं, वो है बजरंग बली, दूसरा कोई बलि पैदा नहीं हुआ है और ना होगा। जो दूसरे हैं वो सब चोर डाकू लुटेरे हैं, उनको मास्क करने की जरूरत नहीं है। भारत भूमि पे एक ही बलि पैदा हुए हैं, बजरंग बली, दूसरा कोई बलि ओली नहीं है। ये जितने हैं ये सब चोर लुटेरे, देह सुख भोगने वाले अपने, ठीक है। अब वो
आरिफ साहब और mishra जी, आप दोनों के लिए जिन्होंने अभी हमें क्राउन दिया, उन्होंने एक सवाल किया है, वो जरूर मैं आपसे पूछना चाहूंगी। वो कहते हैं देश को हिंदू मुस्लिम मंदिर मस्जिद की गंदी राजनीति नहीं, देश को चाहिए अच्छे स्कूल, अस्पताल, रोजगार और जनता की सरकार, जो modi सरकार देने में पूरी तरह विफल रही है। तो अभी हमारे भैया डिस्कशन को वो सुन तो रहे हैं, तो चलो उन्होंने भी एक सवाल पूछ लिया। जी, आप में से कोई भी जवाब दे सकता है।
ये प्रिंस शर्मा है, प्रिंस
यही तो बता रहे थे, को समझ में नहीं आया।
जी।
प्रिंस शर्मा है, इन्होंने शायद प्रिंस शर्मा ही थे या कौन थे, हमने जब Facebook पे डाला था तब भी इन्होंने लिखा था।
जी। जी।
मैं बोलता हूं कि <laughs> ये जो बोल रहे हैं इनको मैं कुछ फैक्ट देता हूं प्रिंस शर्मा को। भारत में इनसे पूछिए जरा कितने गांव हैं, साढ़े छह लाख गांव हैं। हम तो मार्केटिंग के आदमी हैं, हमारे फिंगर टिप्स पे रहते हैं। भारत में साढ़े छह लाख गांव है, सात हजार टाउन है, लगभग पांच सौ तीस पैंतीस, पांच सौ तीस के आसपास डिस्ट्रिक्ट है, ट्वेंटी नाइन थर्टी स्टेट्स है। आपको पता है भारत में मस्जिदें कितनी है जो रिकॉर्डेड है गवर्नमेंट के? कितनी मस्जिदें हैं प्रिंस शर्मा, जरा देख के बताइएगा।
जितने गाँव हैं उतनी मस्जिदें हैं।
वो गूगल करेंगे आप बता दीजिए mishra जी।
सुनिए, जितने गाँव हैं उतनी मस्जिदें हैं, साढ़े छह लाख जो गवर्नमेंट की निगाहों में है, और जो गवर्नमेंट की निगाहों में नहीं है वो तो छोड़ दीजिए, वो गली कूचे चौराहे पे बने हुए हैं। तो जरा पूछिए ना सोसाइटी से, सारे सोसाइटी से पूछिए कि भाई तुम चौराहे पे जगह खाली रहती है, तुम वहाँ मजार क्यों बना लेते हो? उसकी जगह एक प्याऊ लगा दो ना, एक डिस्पेंसरी बना दो, एक किसी डॉक्टर को बैठा दो जो फ्री में दे। और फिर पूछते हो सरकार से, खुद कुछ मत करो। मैं सारे सरकारों की मैं बात बोलता हूँ, पिछले आजादी से लेके अभी तक की मैं बात करता हूँ। ये सरकार ने कुछ करने की कोशिश की है, मूलभूत चेंजेस लाने की कोशिश की है। एक एम्स होता था दिल्ली में, अभी कितने जगह एम्स खुल रहे हैं। ऑल ऑफ सडन सारी चीजें नहीं होती है। मनु शर्मा, आप जाइए ढूंढ लीजिए, एक ही सवाल का जवाब दे दीजिए, साढ़े छह लाख गाँव वाले देश में साढ़े छह लाख मस्जिदें क्यों मौजूद हैं, साढ़े छह लाख हॉस्पिटल क्यों नहीं मौजूद है, प्राइमरी स्कूल कितने हैं इस देश में आपको पता है मैम? मनु मैम, साढ़े छह लाख गाँव में हर गाँव में एक प्राइमरी स्कूल नहीं है, ढाई या तीन लाख प्राइमरी स्कूल है, बहुत कम है, हाफ से भी ज्यादा कम रेशियो है। पूछिए जरा मनु शर्मा से, बताइए ना सत्तर सालों में क्या साढ़े छह लाख प्राइमरी स्कूल भी नहीं बना सकती थी यहाँ की सरकारें? किसी बस्ती ने प्राइमरी स्कूल मांगा? जकात मांगे जाते हैं तो मस्जिद के लिए, आपके जो है किसी कब्र के लिए जकात मांगे जाएँगे, इमदाद मांगे जाएँगे। कोई जाएगा हजरत या वहाँ पे उमरा पे या वहाँ पे तो शेखों से पैसा लेगा, तो वो इसलिए लेगा कि हमें मस्जिद बनानी है। कोई इसलिए नहीं बोलेगा शेखों से कि भाई हमारे यहाँ हॉस्पिटल नहीं है, उसके लिए इमदाद दे दीजिए, एक छोटी सी हम हॉस्पिटल बनवा दे।
तो आरिफ साहब
अगर है प्रिंस शर्मा के पास कोई जवाब तो लिख के भेजेंगे।
वो गूगल करते होंगे, वो जरूर देंगे, लिख के भेजेंगे। आरिफ साहब आपसे एक सवाल लूँगी, उससे पहले mishra जी आपके लिए एक सवाल आया है। आ, वही प्रिंस साहब लिखते हैं, mishra जी को मेरा जवाब सुना जरूर सुनाइए। मैं गाँव में रहता हूँ, हमारे यहाँ सब ठीक है, एक गाँव दस दस मंदिर है, बगल के गाँव एक मस्जिद है। आपकी मानसिक हालत ठीक नहीं साहब, पहले आप इन सब बातों से बाहर आइए। mishra जी जवाब दीजिए। जी जुड़ते हैं आरिफ साहब आपके लिए।
हाँ सुनिए, नहीं नहीं नहीं, मैं मैं बता रहा हूँ, मुझे कंप्लीट।
अच्छा जी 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 जी
देखिए, इन्होंने जो बोला भारत के एक एक गाँव में दस दस मंदिर है, भारत के एक एक गाँव में नहीं, भारत के एक एक घर में मंदिर है, हर हिंदू के घर में मंदिर है, पहली चीज।
जी। ओहो।
जरा बताइए, बहुत कम टाइम हुआ है, दस दस मंदिर बने हैं लाखों साल का टाइम लेके।
जी।
आप तो यहाँ रक्त बीज की तरह अभी सौ साल पहले आए और हर गाँव में मस्जिद हो गई। आप डाटा देखिए ना। अरे मैं तो सिंपल चीज बादशाहों से मैं विनती कर रहा हूँ, और प्रिंस साहब भी मुझे वो बादशाही कौम के लगते हैं। भाई कभी ये भी पूछ लो कि ये कुकुरमुत्ते की तरह जो मजारें उगाती हैं, कभी वहाँ पे आप एक डॉक्टर को बैठा के एक कमरे का हॉस्पिटल बनवा दीजिए ना, तो शायद आपको ये सवाल पूछने की जरूरत ना होती।
तो प्रिंस साहब आप उन लोगों का मानसिक इलाज करवा लीजिए, उस हालत से बाहर उनको निकालिए, हमें सलाह मत दीजिए। जिस दिन आप ये सोचना शुरू कर देंगे ना कि जहां खाली जगह पड़ी वहीं एक चादर चढ़ा करके हमने वो झंडा लगा करके वो कर दिया, उसकी जगह ध्यान ये दीजिए कि आप मुझे बताइए कितनी, इनको मैं और बताता हूँ, पूरे बावन मुस्लिम देश हैं जितने हैं, अकेले इंडिया में इतनी यूनिवर्सिटी है जितने पूरे बावन मुस्लिम देश में नहीं है, इंक्लूडिंग पाकिस्तान और इनकी मैं बात करूं, मिस्र वगैरह सब आप ले लीजिए, उससे ज्यादा यूनिवर्सिटीज हमारे यहाँ है। अच्छा, आप पाकिस्तान की, यहाँ इंडिया की बात करिए, कितने यूनिवर्सिटीज हैं? एक एएमयू हुआ, एएमयू के लिए भी जो सर सैयद अहमद खान ने जब किया तो उनको बड़ी धमकियां मिली, उनको बाहर कर दिया गया। एक दो आप देखेंगे जामिया मिलिया है, पता नहीं सरकारी है कि किसी मुस्लिम जो है समाज सेवक ने बनाया, हमदर्द वगैरह है, तीन चार हाथों पे गिनके हैं। यही तो दिक्कत है, आपको सवाल जिनसे पूछना चाहिए आप उनसे सवाल नहीं पूछेंगे। और मुझे तो ये भी लगता है ये प्रिंस साहब का आप असली देखेंगे ना तो ये फेक जो है अकाउंट बना होगा, वो प्रिंस के पीछे जो है कोई और ही बैठा होगा, ऐसा मेरा मानना है।
तो उस, उसका भी स्वागत है, कोई बात नहीं mishra जी, प्रिंस के पीछे कोई और भी बैठा हो, हमें कोई प्रॉब्लम थोड़ी ना है।
ऐसा नहीं नहीं स्वागत नहीं नहीं स्वागत देखिए, हम हम पहचानते हैं, हम पहचानते हैं ये कहां से क्या क्वेश्चन पूछ रहे हैं।
हम्म।
जिस दिन जिस दिन प्रिंस साहब जैसे लोग या कोई मुसलमान अपने सोसाइटी से ये पूछना शुरू कर देगा कि भाई तुमने कुरान में मैंने सुना है पहले ये बोला गया है कि इंसान की मदद के लिए आप काम करो, कुएं खुदवाओ, ये करो वो करो, सारे धर्मों में यही बोला गया है ना। ये सब कुछ नहीं होगा जी, स्कूल कहीं नहीं बनेंगे, हॉस्पिटल इनके नहीं है, आप कहीं पे भी चले जाइए, लंदन में कहीं, अरे गल्फ कंट्री में इलाज करने के लिए वहां की जो सारी व्यवस्था है, भारत से डॉक्टर जाते हैं या बाहर जाते हैं, एक जो है नॉर्मल चोट लग जाए, ब्लेड से कट लग जाए तो उसको टांके नहीं लगा पाते हैं। ये दुनिया के बादशाहों की बात बता रहा हूं, जो इल्मी लोग हैं, जिनको आसमानी इल्म है, सिंपल सिंपल जो चीजें होती हैं ट्रीट, पूरे पाकिस्तान में मैं अब बताऊं, अब कहीं पे किडनी को जो है रिप्लेस ट्रांसप्लांट करने की फैसिलिटी अभी तक नहीं है, अभी तक नहीं है पाकिस्तान में, गल्फ में भी शायद नहीं है। आरिफ साहब ज्यादा जानते होंगे, आप पूछिए उनसे वहां पे। उसके लिए वो अब अफगानिस्तान पाकिस्तान के सारे किडनी ट्रांसप्लांट के मरीज आपके यहाँ पे आते हैं, जो मंदिर वाले हैं, जिन्होंने मंदिर बनाया।
भारत में।
भाई इतनी छोटी उम्र में चौदह बच्चे जो लगातार पैदा कर दे तो वाइफ का दर्जा है कि सेक्स स्लेव का दर्जा है, आप मुझे ये बताइए।
अ, मन्नू जी, अ, आपके दो सवालों पे आने से पहले थोड़ा मैं इस खूबसूरत ताज महल पे भी बात करना चाहूंगा।
जी बिल्कुल।
आप भी गिरफ्त में आ गए हैं, उस, आप भी ताजमहल की खूबसूरती की गिरफ्त में आ ही गए हैं।
बात दरअसल ये है,
ताज महल की गिरफ्त में आए, लेकिन मुमताज महल की गिरफ्त में नहीं आए हैं।
मैं, अ, खूबसूरत हाँ, खूबसूरत इन द सेंस ये कहूंगा कि इसमें, अ, लाखों हिंदुस्तानियों का खून दफन है।
लेकिन मैं यहाँ पे शबनम जी की बात से बिल्कुल एग्री करता हूँ कि ये शाहजहां ने अपनी मोहब्बत में बनाया था। ये मुगल बादशाह थे ना, ये अपनी ज़ात से बहुत ज़्यादा मोहब्बत करते थे और ये अपनी ज़ात के लिए ही सारे काम करते थे। अपने बाप के खिलाफ भी तलवार उठाते थे, जहांगीर जैसे लोग तो अपने बाप को अंधा करके शाहजहां को बंद भी ये लोग करते थे, अपनी ज़ात के लिए अपने भाइयों के गले काटते थे, ये सब कुछ करते थे, ये अपनी ज़ात से बहुत मोहब्बत करते थे। मुगल बादशाह शाहजहां ने लाहौर में शालामार गार्डन बनाया, शाही मस्जिद बनाई, इसका काम ही यही था और ये उस दौर में बनाया। 1630 में अंग्रेज रिपोर्टर लिखते हैं कि 1630 में इंडिया में जबरदस्त किस्म का कहत आया था, दक्कन फेमिन बहुत मशहूर था, लाखों हिंदुस्तानी भूख से मर रहे थे और ये सारी दौलत लुटा रहा था ताजमहल बनाने में। 1632 तक तो हिंदुस्तान में लाखों बल्कि millions of people died because of famine. तो बड़ी शर्म की बात है कि आज जो मुसलमान फख्र करता है ना, अगर वो सही तारीख पढ़ लेना तो वो शर्म से डूब जाए। तो ताजमहल कोई फखरिया चीज नहीं है, ताजमहल लाखों हिंदुस्तानियों की कब्र है। तो ताजमहल कोई फखरिया चीज नहीं है, ताजमहल लाखों हिंदुस्तानियों की कब्र है। और खूबसूरती की आप बात करेंगे तो हजारों साल पुराने इंडिया के मंदिरों में जाके देखें, अकल हैरान रह जाती है कि हजारों साल पहले जब टेक्निक्स नहीं थी तब इन्होंने ये बड़े-बड़े मंदिर और बड़ी-बड़ी जो चीजें बनाई हैं वो कैसे बना ली।
बिल्कुल आपने बहुत सही कहा आरिफ साहब, और बहुत क्लियर कट बता दिया है कि 1400 साल से जो इस्लाम तलवार के जोर पर फैल रहा है, पूरी दुनिया इसकी गवाही दे रही है। पूरे दुनिया के लिटरेचर में आप चले जाइए या इतिहास में झांक कर देख लीजिए, कोई भी एक आपको शांति का काल नजर नहीं आता। उसके बावजूद दुनिया भर में ये लोग एक, एक नैरेटिव बना के चलते हैं कि ये शांति का है। नो डाउट हर धर्म शांति का होता है, बशर्ते वो सही कम्युनिकेट किया जाए। अब मीडिएटर के थ्रू जो फैलेगा वो तो इसी तरह का सारा तामझाम फैलेगा। mishra जी, मैं आपकी तरफ आती हूँ। आरिफ साहब ने अभी कहा कि भारत में हज सब्सिडी सबसे ज्यादा दी जाती है और दूसरा एक यूनिफॉर्मिटी नहीं है हमारे देश में, सेकुलरिज्म की जब हमने बात की, आपसे मैं जानना चाहती हूँ क्या हिंदू समुदाय के लोगों को भी कैलाश यात्रा पर सब्सिडी दी जाती है जिस तरह से हज के लिए दी जाती रही और सालों से दी जाती रही है? ये अभी मौजूदा सरकार ने जरूर कुछ लोग रोक लगाई है इस चीज के ऊपर, उस पर भी बड़ा बवाल मचा था। ये भी शायद मुस्लिम समुदाय का वोट बैंक जो है वो इस सरकार के खिलाफ होने का एक रीजन ये भी है। दूसरा ये है कि शबनम, मैं आपकी तरफ आऊंगी mishra जी से ये जवाब लेने के बाद कि यूनिफॉर्म सिविल कोड की बात तो भारत में होती रहती है, बीजेपी सरकार की इसमें एजेंडे में भी ये शामिल है, लेकिन सीएए और एनआरसी पे हमने जो हालात देखे थे तो उस देश में यूसीसी कैसे पॉसिबल है? mishra जी, आपसे सबसे पहले जानना चाहूंगी।
सब्सिडी पे जो बात की
देखिए, जो सब्सिडी की बात है, यहाँ पे जितनी भी सब्सिडी है वो सब पॉलिटिकल उससे वो रही है, और जितनी भी पॉलिटिकल पार्टियाँ रही हैं ना, उन्होंने ये सोचा कि भाई इनको देने की क्या जरूरत है। बात केवल हज की नहीं है, आप हर जगह देखिए, यहाँ के गवर्नमेंट हॉस्पिटल हम टैक्स देते हैं, भाई मान लीजिए हम सैलरीड है तो एक समुदाय, हिंदू समुदाय टैक्स दे रहा है। केजरीवाल जी ने दिल्ली में जो है फ्री, सारी फ्री की सब, सब्सिडी, जितनी फ्री सर्विसेज हैं या सस्ती से गवर्नमेंट के जितने भी सर्विसेज हैं, डायरेक्ट या इनडायरेक्ट वे में जो सब्सिडी ली जाती है वो इन लोगों को, मुसलमानों को मिलती है। देखिए है क्या, मैं एक घटना सुनाता हूँ। एक दिन मैं जोधपुर गया, रात को एक बजे उतरा और एक ऑटो मैंने किया, वो अपने भाईजान निकले। दस रुपए के लिए जब वो मैं पहुँच गया तो दस रुपए के लिए सुनसान गली में झगड़ा हुआ। उसकी एक लाइन जो मुझे एकदम वो हो गई, शौक हो गया, झगड़ा करते करते उसने बोला कि आपको पता नहीं बावन देशों में हमारी बादशाहत चलती है। मुझे तो वो रिक्शा वाला फट फटीचर रिक्शा वाला न लग के एकाएक बादशाह नजर आया जो कि बावन देशों पे राज कर रहा है, इतना अमीर नजर आने लगा। मैंने आपको बोला जो जन्नती कनेक्शन है ना इनका, और अपने पॉपुलेशन के कारण ये ऐसा प्रेशर बनाते हैं। देखिए सवाल ये होना चाहिए कि हर जगह ये गुर्बत में क्यों है? सऊदी अरब को भी अमेरिका जब चाहे धमका दे, पूरे गल्फ कंट्री को धमका देता है, जहाँ पे है ये प्रॉब्लम में है। उसके पीछे ये केवल जन, जन्नती माइंडसेट है। जन्नती माइंडसेट वो सिर्फ ये है कि इस्लाम के नाम पे, धर्म के नाम पे तुम कुछ भी उल्टा सीधा कर लो, सीधे जन्नत जाओगे। अब इतना बड़ा इंसेंटिव जहाँ एश्योर्ड हो, चार बीवियाँ तुम रख लो, ये सबसे बड़ा इंसेंटिव है। तुम्हारे पास कमाने खाने को नहीं है, किसी काफिर को देखो जो तुमसे डिसएग्री करता हो किसी चीज पे, उसके पैसे लूट लो, उसके घर लूट लो, कब्जा कर लो। इतना बड़ा इंसेंटिव आपको किसी प्रोफेशन में मिलेगा? नहीं मिलेगा ना। तो सवाल केवल हज यात्रा की इंसेंटिव का नहीं है इंडिया में, ये दुनिया में जहाँ पे भी है लीच की तरह ये अपने इंसेंटिव को लेते रहते हैं। जितने रोहिंग्या आके बसे हुए हैं पूरी दुनिया में, आप जहाँ रह रही हैं वहाँ पे भी शेल्टर के लिए लोग गए हैं, यमन वगैरह में लड़ाई चल रही थी, तो वो क्या इंसेंटिव नहीं है क्या? अगर आपको असाइलम मिला हुआ है तो इंसेंटिव ही तो है ना। टैक्स आप पे करो, काम इनको करना है नहीं। चौदह सौ साल में दीनी पढ़ाई को छोड़ करके आप कुरान पढ़ लीजिए, हदीस पढ़ लीजिए, उससे रिलेटेड कुछ और बुक्स पढ़ लीजिए। देखिए सनातन का क्या है, धर्म के साथ साथ डिफरेंट ब्रांचेस डेवलप हुई। आयुर्वेद, मेडिकल साइंस डेवलप हुआ, भवनों को, मंदिरों को बनाने के लिए आर्किटेक्चर यानी वास्तुशिल्प का डेवलप हुआ, किस तरह से सोसाइटी में रहना है, नाट्य, नाटक, गायन, वादन, इंटरटेनमेंट के लिए। आपको पता है राजत रंगड़ी, हाँ, नाट्यशाला वगैरह, इन सब के लिए इतने ग्रंथ यहाँ पे पड़े हैं, सारे गामा पामा, ये सारी चीजें, कौन सा वाद्य यंत्र कैसे बजाया जाए, किस वक्त बजाया जाए, सुबह सुर ताल क्या होने चाहिए, शाम को क्या होने चाहिए, हर आपकी जिंदगी के लिए, आपके जिंदगी को अपने पैरों पे आपको खड़ा करने के लिए आपको हुनर भी यहाँ सिखाया गया। वहां केवल एक ही हुनर सिखाया गया है कि सिर्फ और सिर्फ अपने धर्म के नाम पे तुम लूट के खा लो, खसोट के खा लो, फ्री में ले लो। देखिए, इस्लाम में भी ये बोला गया है कि फ्री का लेना, बिना मेहनत का लेना, चाहे सरकार दे चाहे आदमी दे। अच्छे मुसलमान का कर्तव्य ये नहीं है, जो मैं सुनता हूँ उसको हराम माना जाता है, लेकिन पूरी दुनिया में हराम की कमाई लूटते रहेंगे। कहीं से इमदाद इनको मिल जाए, कहीं से यूनेस्को से डोनेशन मिल जाए, मदरसे में इसलिए पढ़ाते हैं क्योंकि फ्री में पढ़ाई वो हो जाए। कितने परसेंट डॉक्टर इंजीनियर बनते हैं, आ, इनका कंट्रीब्यूशन इकोनॉमी में क्या है? पूरी गल्फ का देख लीजिए, गल्फ माइनस पेट्रोल कर दीजिए तो कोई कंट्रीब्यूशन ही नहीं है। ना कोई नई चीज बनाने में इनका कंट्रीब्यूशन है, ना कोई अभी भी करंट सिचुएशन में भी अगर कोई है तो आप देखिए क्या कंट्रीब्यूशन है। कोई साइंटिफिक खोज नहीं किया, कोई सोशल साइंस से रिलेटेड इन्होंने कोई कंट्रीब्यूशन नहीं किया कि सोसाइटी बेहतर हो। कहीं पे भी कम्युनिटी वर्क जो होता है वो इनको नहीं करना है। जहां ये जाके बसेंगे आप वहां की कम्युनिटी की हालत देख लीजिए। हालत ये होती है मनु मैम, मैं आपको बताऊं कि जहां इनकी बस्ती बस जाती है वहां लोग जाने से डरने लगते हैं। शरीफ मुसलमान भी उन गलियों का रास्ता छोड़ देते हैं कि न जाने क्या हो जाए, कुछ न कुछ गायब हो जाएगा, चाहे आपकी पॉकेट गायब हो जाए और अगर माहौल ज्यादा खराब हुआ तो आपकी गर्दन भी गायब हो जाती है, या तो जेब कट जाएगी या गर्दन कट जाएगी। जकात वहां पे भी देना पड़, आप जाएंगे तो आपको टैक्स वहां पे भी देना पड़ेगा, भाई इस गली से गुजरना है तो आप मुझे टैक्स दीजिए। जो इतनी चर्चा होती है और हर वक्त ये रोते रहते हैं कि भाई हमारी हालत ये है, बड़ा जुल्म हो रहा है। जुल्म ऐसे ही नहीं हो रहा है, जुल्म आप, आपने खुद अपने आप को इस एबल नहीं बनाया कि कोई आपके ऊपर जुल्म ना करे। हमेशा आप दूसरों पे जुल्म करते रहे हैं, लड़ते आपस में लड़ते रहते हैं, दूसरों की तो बात छोड़, पाकिस्तान देखिए, यमन देखिए, जितने देश हैं, इवन आप इराक वगैरह देखिए, ये ईरान और सऊदी अरेबिया में, टर्की और सऊदी अरेबिया में आजकल ठनी पड़ी हुई है, रॉकेट लॉन्चर उस पे मक्का मदीना पे दागे जा रहे हैं। क्यों दागे जा रहे हैं? ये क्लैशेस क्यों है? 1400 साल में आप अपने क्लैशेस को कहीं पे भी ऑल ओवर वर्ल्ड में आप अपने भीतर के क्लैशेस को खत्म नहीं कर पाए, क्योंकि पूरी होड़ जन्नत के लिए है। मार देंगे तो भी जन्नत मिलेगी, मर जाएंगे तो भी जन्नत मिलेगी। अरे जो जिंदगी आई है पहले उसको तो जन्नत बना लो। पहले इन्होंने किया क्या, <laughs> देखिए इनकी अयाशियों के पीछे, राजाओं के पीछे एक कॉन्सेप्ट है। कॉन्सेप्ट ये है कि जो राजा होते थे, अमीर होते थे, ताकतवर होते थे, हम बोले कौन जन्नत का वेट करे, हम जन्नत अपने महल में बना लेंगे। वो हरम बनाते थे, नाच गाने वालों को रखते थे, जिंदगी भर एंजॉय करते थे। तो अब वजीफा पे तुम जियोगे कि कौन जिएगा? जो आदमी हमेशा काम करता रहा, स्ट्रगल करता रहा, वो ज्यादा मजबूत होगा, और भीख तो तुम मांगोगे ना, तो क्यों रोते हो? और सोच ऐसी कि हम तो जन्मजात बादशाह हैं जी, हम पैदा ही बादशाहत के लिए हुए हैं। तो ये जो डिफरेंस ऑफ ओपिनियन है, स्टेट ऑफ माइंड, कि दिमाग से तो आप बादशाह हो, लेकिन अपने कर्म से, फिजिकल एक्टिविटी से आप भिखारी से भी बदतर हो, तो आपको क्या होगा? आपको लात ही पड़ेगी ना पूरी दुनिया में।
तो ये फैक्ट जो है जहनी तौर पे ये कहीं और है, प्रैक्टिकल तौर पे ये किसी और दुनिया में है।
आरिफ साहब चाहूंगी उससे पहले आरिफ साहब आपसे एक मार्क लेना चाहूंगी कि mishra जी ने कहा कि मुस्लिम कौम पढ़ी लिखी नहीं है, इस वजह से दिक्कत में है, लेकिन ओसामा बिन लादेन तो इंजीनियर था, मसूद अजहर, अजहर भी, हाफिज सईद, ये सब पढ़े लिखे हैं। शर्जील इमाम का आप जानते ही हैं, भारत में अभी जब शाहीन बाग हुआ वो आईआईटी पास आउट है। शाह फैजल जो जिसने आईएएस टॉपर है था, बना था इंडिया का, वो जब ये मूवमेंट चली, सारी की सारी डिमोन्स्ट्रेशन हुआ सी सी ए पे और इनके खिलाफ, तो रेजिग्नेशन दे के वो अधिकारी को छोड़ के और अलगाववादी नेता के रूप में अपने आप को रिप्रेजेंट करने लगा। तो पढ़ाई पढ़ा लिखा मुसलमान भी खतरनाक और बिन पढ़ा मुसलमान भी खतरनाक, तो ये कब कब संभलेगी ये सिचुएशन आरिफ साहब, कैसे स्थिति संभल सकती है?
देखें, मैं यहाँ पे mishra जी से थोड़ा इख्तलाफ करूंगा। mishra जी ने कहा कि मुसलमानों ने क्या दिया दुनिया को, कोई साइंटिफिक चीज नहीं दी।
जी।
अरे मुसलमानों ने बहुत कुछ दिया। देखें, वो दिया जो किसी और मजहब ने, किसी और ग्रुप ऑफ पीपल ने नहीं दिया। हलाला,
नहीं, मैं एग्री कर रहा हूं आपको, <laughs> मैं एग्री कर रहा हूं इस मामले में।
हलाला, हलाला
वो जन्नती जन्नती कॉन्सेप्ट उन्होंने दिया है, अप, अपने महल में जन्नत उन्होंने बसा लिया, हलाला करेंगे वो मैं मानता हूं इस चीज को, उन्होंने वही दिया है।
तो दिया है इस्लाम ने, हलाला दिया, चाइल्ड मैरिजेस दी, चाइल्ड चार शादियों की इजाजत दी, गुलामी दी।
मुताह दिया, मुताह दिया जब मन हो।
दुनिया का वाहिद धर्म है जिसने आज भी डिनाउंस नहीं किया है स्लेवरी को, बाकी सब ने डिनाउंस कर दिया है।
जी।
तो बड़ा कुछ दिया है mishra जी, ये पूरी दुनिया याद रखेगी इतना कुछ दिया।
बिल्कुल।
मन्नू जी, आपने कहा कि education, बात दरअसल ये है कि हमारा education सिस्टम है ना, चाहे आप डॉक्टर बन जाएं, इंजीनियर बन जाएं, पीएचडी कर लें, बिगिनिंग कहाँ से होती है? मदरसे से होती है। हर बच्चा जाता कहाँ है? सबसे पहले मदरसे में जाता है। मदरसे में पहला सबक क्या सिखाया जाता है कि तुम मुसलमान हो, सिर्फ तुम करेक्ट हो, बाकी सब गलत हैं। ये क्या लाता है? सुपीरियरिटी कॉम्प्लेक्स। नंबर दो लाते हैं कि सिर्फ तुम जन्नत में जाओगे, तो बाकी कोई जन्नत में नहीं जाएगा, क्योंकि वो ला इलाहा इल्लल्लाह मोहम्मदुर रसूलुल्लाह नहीं पढ़ते। ये और सुपीरियरिटी कॉम्प्लेक्स को आगे बढ़ाता है। अब आगे का पार्ट क्या है कि तुम्हारा फर्ज है, तुम पे ये फर्ज है कि तुम बाकी सबको मुसलमान बनाओ, उनको जन्नत का रास्ता दिखाओ। जैसे कि mishra जी ने कहा कि जन्नत इज बेसिक, इनकी हर चीज के बीच में मरकज जो है, सेंटर ऑफ एवरीथिंग है, वो जन्नत है। अब मदरसे में आपको पहला पार्ट पढ़ाया कि तुम सुपीरियर हो, तुम करेक्ट हो, तुम जन्नत में जाओगे। अब आपको कर्तव्य दे दिया कि अब ये आपका कर्तव्य है कि आपने सबको मुसलमान बनाना है, करेक्ट करना है। जन्नत के रास्ते फिर दिखाए जाते हैं। क्या रास्ता दिखाया जाता है?
मन्नू जी को मुसलमान कर लो, जन्नत पक्की। मन्नू जी मान नहीं रही, गर्दन काट दो, जन्नत पक्की। ये रास्ते दिखाए जाते हैं। इसके बाद आप इंजीनियर बन जाओ, पीएचडी बन जाओ, बेस में तो ये चीज डाल दी गई ना भाई। तो इसलिए आपकी सारी एजुकेशन वहां पे फेल हो जाती है जब आपका बेस खराब है। अगर आप एक सौ मंजिला इमारत बनाते हैं लेकिन इसकी बेस ही खराब हो तो वो इमारत किसी काम की नहीं रहेगी। तो इसलिए मैं समझता हूं कि एजुकेशन के सिस्टम को करेक्ट करना है। कैसे? बैन मदरसा। मदरसा क्या देता है? फ्रांस में वो लड़का पाकिस्तानी जिसने चार लोगों को टोका मारा, आम आदमियों को सड़क पे, कि चार्ली हेब्दो ने कार्टून बनाए थे नबी पाक की हुर्मत पे, चार आम आदमियों को जिसमें दो औरतें थी, टोका मार के कत्ल कर दिया।
जी।
ठीक है, वो बच्चा टीनेजर, उसने फ्रांस में अजाइलम ली थी और अजाइलम के केस में इसने कहा था कि मदरसे का मौलवी मेरा रेप करता था रेगुलरली, और फिर रेप दर रेप के बाद बड़े बच्चे जो मदरसे में मुझसे बड़े थे वो भी मेरा रेप करने लगे।
जी। जी।
मैं अपने घर वालों को कहता था तो वो इस बात को एग्री नहीं करते थे, तो इसलिए मैं भाग के फ्रांस आ गया हूं। अब आप इस बच्चे का मेंटल स्टेटस पे आए जरा, एजुकेशन की बात है ना। वो बच्चा गरीब फैमिली से ताल्लुक रखता है, खाने को कुछ नहीं है, मदरसे में सेक्सुअल एक्सप्लॉयटेशन लगातार हो रहा है, और इसको जहन में क्या बात डाली जा रही है? जन्नत का नक्शा, वहां पे बहत्तर हूरें होंगी, हूरों की बॉडी डिस्क्रिमिनेशन डिस्क्रिप्शन इस तरह से बताई जाती है कि आप किसी ब्रोथल पे भी इस तरह से डिस्क्रिप्शन नहीं बताई जाती। फिर और क्या होगा? शराब होगी। मौलाना तारिक जमील फरमाते हैं कि जन्नत के तीन दर्जे हैं, जो कम सवाब करेगा उसको शराब पिलाई जाएगी, जो ज्यादा सवाब कमाएगा उसको हूरें शराब पिलाएंगी, और जो सबसे ज्यादा सवाब कमाएगा उसको अल्लाह खुद शराब पिलाएगा। ये आप किसी पब की पब्लिसिटी कर रहे हैं। तो कहने का मतलब ये है कि जन्नत का वो नक्शा, एक गरीब माँ बाप का बच्चा जिसका सेक्सुअल एक्सप्लॉयटेशन होता है, वो कहता है यार कुत्ते जैसी जिंदगी गुजार रहा हूं, चलना दो चार इन काफिरों को मार दो, सीधा जन्नत में जाऊंगा, वहां अय्याशी करूंगा। तो आप लाख एजुकेशन लेके उसामा बिन लादेन की तरह इंजीनियर बन जाएं, बुनियाद में आपकी बात ये डाली गई है कि आपको मुसलमान करना है बाकी पूरी दुनिया को।
तो एजुकेशन फेल हो जाती है। mishra जी।
बिल्कुल जी mishra जी।
देखिए, मैं एक, एक, एक लाइन का इस पे छोटा सा वैल्यू एडिशन करूंगा। देखिए टेक्निकली फर्क क्या है, स्कूल और यूनिवर्सिटीज में जो पढ़ते हैं वहां स्किल सेट बनता है। दूसरी चीज होती है माइंडसेट। माइंडसेट बनती है आपके घर के तरबियत से, मदरसे से, रिलीजन के तरबियत से। तो उनका माइंडसेट जिसका जो बन गया ना, जिसका माइंडसेट जन्नती बन गया, तो वो पायलट बन करके भी नौ ग्यारह करेगा, वो हेलीकॉप्टर हवाई जहाज को ले जा करके वहां लड़ा देगा। ओसामा बिन लादेन की माइंडसेट जो पहल, पहले तो माइंडसेट ही डेवलप होती है बच्चे में, स्किल सेट तो बाद में डेवलप होती है। यही रीजन है कि इनके माइंडसेट जो इन्होंने बोला आरिफ सर ने कि भाई मदरसे में माइंडसेट पहले डेवलप हो जाता है, घर में डेवलप हो जाता है, बाकी स्किल सेट तो आप कुछ भी कर दो वो उसको जिहाद के लिए यूज कर लेंगे, वो उससे तलवार ही बनाएंगे, आप वो डॉक्टर बन जाए, इंजीनियर बन जाए। ये फर्क है, माइंडसेट और स्किल सेट दोनों अलग चीजें होती हैं एजुकेशन में, और दोनों में जब कोरिलेशन नहीं होगा ना, इतने गफलत में क्यों मुसलमान रहते हैं, क्यों ये लोग जिहादी बनते हैं, बेचारे जिंदगी भर हमेशा डबल स्टैंडर्ड में जीते हैं, क्यों? माइंडसेट कुछ और है जो बना है उनके मौलवी ने मदरसे में, और स्किल सेट कुछ और है। पंक्चर बनाने वाला भी आदमी, उसका भी माइंडसेट और स्किल सेट अलग है, तो उसके अंदर डुअल पर्सनालिटी एग्जिस्ट करती है। और जब डुअल पर्सनालिटी आपके अंदर एग्जिस्ट करती है ना, वो बोलते हैं ना दिल कुछ और बोल रहा है और मन कुछ और बोल रहा है, तो वहां पे आपकी लाइफ एकदम अनकंफर्टेबल हो जाती है। ये सबसे बड़ी प्रॉब्लम, जो बेसिक प्रॉब्लम है, आप दोनों को मैच करिए, आपका माइंडसेट भी हो। देखिए सनातन धर्म में फर्क क्या है, सबसे पहले हमारा माइंडसेट डेवलप किया जाता है, सर्वे भवन्तु सुखिनः सर्वे सन्तु निरामया। भोजन खाने के पहले भोजन मंत्र सिखाया जाता है, ये सिखाया जाता है कि पेड़ पौधों को भी आप मत काटिए, किसी को तकलीफ मत पहुंचाइए। उसके बाद ये दिखाया जाता है कि आप कितने स्किल सेट को डेवलप करते हैं। आप डॉक्टर बनिए, इंजीनियर बनिए, आप किसी भी फील्ड में जाइए। बेसिक एजुकेशन क्लास फिफ्थ तक जो होती थी, बच्चों को कैसे पाला जाए, माइंडसेट डेवलप करने के लिए यहाँ कॉन्सेप्ट और फिलोसफी एकदम अलग है। उसके बाद आप बनिए, आपको जो बनना है, डॉक्टर बनिए, इंजीनियर बनिए, वैरियर बनिए, राजा बनिए, प्रजा बनिए, सेवक बनिए, आप कभी भी खतरनाक नहीं होंगे। तो ये फर्क है।
हम-, हमारी इस चर्चा के लिए हमें एक अभी अभी क्राउन मिला है, मैं आप सबसे जरूर, अ, साझा करना चाहूंगी। इतना बढ़िया क्राउन मिला है, दो, दो क्राउन दिए हैं उन्होंने, मैं जरूर शेयर करूंगी। ये प्रिंस शर्मा जी हैं, ये कहते हैं कोई काम धंधा नहीं है आप लोगों के पास। दूसरा क्राउन उन्होंने दिया है, फालतू की बात कर रहे हैं आप लोग। चलिए ये प्रिंस जी बहुत शुक्रिया, आपने इतना शानदार क्राउन दिया हम लोगों को, हम, अ, इसका welcome करते हैं।
ये आज की छोटी चर्चा आरिफ सर, बड़े भाई mishra जी, ये आज की छोटी छोटी चर्चाएं कल बड़ी चिंगारी बनके उन बहनों को इंसाफ दिलाएंगी, आप देखिएगा।
आरिफ साहब, आपसे भी इसी कंसर्न में पूछना चाहूंगी कि जो इन्होंने सवाल किया, अब यूरोप हमने देखा दुनिया में हेल्थ के पर नंबर वन में था, अब भारत की बात आती है तो ये अलग आ जाता है। राम मंदिर जब से बनने लगा है, आपने कितने डिबेट्स में आप खुद भी गए होंगे और आपने कितनी बार सुना होगा कि हर कोई ये कहता है कि राम मंदिर बनने की बजाय वहां पे एक अस्पताल क्यों नहीं बना दिया जाए।
देखें, <clears throat> मसला ये है कि कितनी मस्जिदों को अस्पताल कन्वर्ट किया गया। जब ये सवाल करते हैं ना तो पहले ये अपने गिरेबान में जाते हैं। और मैं समझता हूँ कि ये हिंदुओं का देश है और जो भी यहाँ पे जितने भी मंदिर बनते हैं वो प्राइवेट डोनेशंस पे बनते हैं। सरकार मस्जिदें तो बनाती है, मंदिर नहीं बनाती। और अभी राम मंदिर भी जो बन रहा है वो प्राइवेट डोनेशंस पे बन रहा है, आम हिंदू उसमें चैरिटी करके पैसा दे रहा है तो उस पे मंदिर बन रहा है। और हॉस्पिटल्स भी बन रहे हैं। सरकार का काम हॉस्पिटल्स बनाना, स्कूल्स बनाना, ये ये चीज होनी चाहिए और यही कर रही है भारत की सरकार। इनको ये जो मस्जिदों पे, मदरसों पे जो इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं वो रोक देनी चाहिए। तो मैं पार्शियली इनके इस बात से एग्री करता हूं, क्योंकि मंदिर पे तो सरकार का कोई पैसा खर्च नहीं होता, टैक्स पेयर्स का कोई पैसा खर्च नहीं होता। तो ये जो बाकी रिलीजियस इंस्टीट्यूशंस पे जो इनका खर्चा हो रहा है ना, वो रोक देना चाहिए और वो पैसा लगाना चाहिए हॉस्पिटल्स पे और स्कूल्स बनाने पे।
सबसे पहला सवाल तो यह है कि अभी हाल ही में हमें हमारे सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस रिटायर हुए, अपने रिटायरमेंट भाषण में उन्होंने कहा कि राम मंदिर मसले पर, का, पर मैं शाहरुख खान की मध्यस्थता चाहता था, और इस पर जब चर्चा हुई, बातचीत आगे बढ़ी, तो शाहरुख खान की तरफ से ये फीडबैक आया था कि जब राम मंदिर बने तो उसकी नेव मुस्लिम डालें और जब मस्जिद बने तो उसके, उसकी नेव हिंदू डालें। तो आपको क्या लगता है कि इस तरह का, हालांकि सुप्रीम कोर्ट से नैरेटिव तो दूसरा निकल कर आया, अगर इस तरह का माहौल बनता तो आपको लगता है कि भारत में इस चीज को एक्सेप्ट किया जाता?
हाँ, और एक चीज और इनको बना दूं, जो ये बोल रहे हैं ना कि हर गांव में दस मंदिर है, इनको पता नहीं होगा। आप इतिहास उठा के पढ़िएगा, पता नहीं आप मदरसे में पढ़े या कहाँ है। Temples were the centre for the innovation, scientific innovation. Zero की खोज हुई, उसको खोज करने वाला भी टेम्पल से जुड़ा था। सुश्रुत जिसको फादर ऑफ सर्जरी बोलते हैं, उनकी पूरी वेशभूषा साधुओं की थी, सनातनियों की थी, वो टेम्पल से रिलेटेड थे। टेम्पल केवल पूजा करने के लिए नहीं बनाए गए थे। Temple were the centre for education. Temple were the, आज भी किसी टेम्पल से कभी अजान नहीं लगती है कि किसी को मारो। आपने देखा किसी टेम्पल के लाउड स्पीकर से कभी प्रार्थना में या ऐसे प्लान बनाया गया हो कि जी हमें अटैक करना है, मारो उनको, ऐसी प्रीचिंग होती है कहीं? हर टेम्पल में, मेरे गली में एक टेम्पल है, उस टेम्पल में भी एक होम्योपैथी का डॉक्टर बैठा रहता है और फ्री में दवाई देता है। बहुत छोटा टेम्पल है। और ऐसे न जाने कितने टेम्पल है, जितने बड़े टेम्पल है, हर टेम्पल के साथ आपको एक हॉस्पिटल, चैरिटेबल हॉस्पिटल, टेम्पल और गुरुद्वारों के साथ आपको एसोसिएटेड मिलेगा।
कितने मजारों के साथ मिलेगा जरा गिन के बताइएगा साहब, प्रिंस साहब, जरा गिन के बताइएगा कितने मजारों के साथ हैं। मस्जिदें भी मैंने बहुत देखी है, मस्जिदों के अगल बगल आपको मिलेगा नल्ला निहारी की दुकानें मिलेंगी, गोश्त की दुकानें आपको मिल जाएंगी, हाँ, ये सब मिलेगा। बहुत कम मस्जिदों में, यही तो सुधार करने की जरूरत है। आप इन बादशाहों से पूछिए कि भाई आप कब हॉस्पिटल बनवाओगे, आप स्कूल कब बनवाओगे?
आरिफ साहब आपके जी आरिफ साहब आपके लिए दो सवाल हैं। पहला सवाल तो ये है कि आरिफ साहब एक सवाल, क्यों अरबी लोगों से ज्यादा कट्टर नव मुस्लिम पाकिस्तान, ईरान और तुर्की जैसे देश हैं? उसके साथ ही वो आपसे एक और सवाल करते हैं कि गैर मुस्लिम धर्म के पवित्र स्थलों, चाहे पारसी, ईरान के अग्नि मंदिर हो या यूरोप के चर्च या भारत, अफगानी, पाक के मंदिरों को ध्वस्त कर मस्जिद बनाना खिलाफत काल से ही हुआ, लेकिन पढ़े लिखे मुस्लिम लोग 1400 वर्ष तक ऐसे गलत काम पर विरोध क्यों नहीं किया? क्या खुदा दूसरे के ऊपर कब्जा इस्लाम की सच्चाई सच्चाई है शुरू से आज तक? जी आरिफ साहब।
देखिए, इस पे खुल के बहस हो चुकी है कि ये सब एजुकेशन सिस्टम है जिसको कि करेक्ट करने की ज़रूरत है।
जी।
मुसलमानों को उस बुनियादी जो तालीम दी जाती है उससे बाहर निकालना होगा और ये ज़रूरी है। बाकी देखें इस, इस्लाम में कब्जे की जगह पे, नाजायज़ जगह पे, चोरी की जगह पे मस्जिद बना के उस पर इबादत करना हराम करार दिया गया है।
प्रिंस
ये क्लियर अल्फाज में है और मैं चैलेंज करता हूँ जितने मौलवी हैं कि उसको झुटला दें। तो बाबरी मस्जिद में जो भी नमाज पढ़ता था या आज ज्ञानी वही ज्ञानवापी मस्जिद जो है काशी विश्वनाथ की जगह, वहां पे जो नमाज पढ़ते हैं उनकी नमाज हराम करार दी गई है। तो ये जहन्नम का रास्ता अपना रहे हैं, जो कब्जे की जगह पे या मंदिर की जगह पे जो मस्जिदें बनी हैं उसमें जो इबादत कर रहे हैं वो हराम कारी कर रहे हैं।
आरिफ साहब आखिरी सवाल लूंगी, व्यूअर्स के सवालात बहुत आ रहे हैं, लेकिन ये आ, क्योंकि पाकिस्तान से और लाहौर से जुड़ा हुआ है, मैं जानना चाह रही थी कि और सभी व्यूअर्स भी जानना चाह रहे थे कि लाहौर भगवान राम के बेटे लव के नाम पर बसा है लाहौर, लेकिन आज वो वहां पे, क्या आपने कभी पाकिस्तान में या लाहौर में इस तरह की चीज सुनी कि उसकी सच्चाई क्या है?
देखें, लाहौर हुआ, कराची हुआ, पाकिस्तान हुआ, ये पूरी सरजमीन भगवानों की सरजमीन थी। दुनिया में चार पुराने तरीन जो मंदिर है ना, उसमें से एक मंदिर श्री हनुमान पंच मंदिर कराची में है और जिस इलाके में है जमशेद टाउन में, वहाँ का मैं मेयर भी रह चुका हूँ और मैं उस मंदिर में होली भी मना चुका हूँ, दिवाली भी मना चुका हूँ, नवरात्रि भी मना चुका हूँ।
अब गिनती के मंदिर रह गए हैं। हज़ारों मंदिर तबाह कर दिए गए, ख़त्म कर दिए गए, मदरसे बना दिए, उनकी जगह मस्जिदें बना दी, उनको दुकानों में कन्वर्ट कर दिया। चिन्योट में एक मंदिर है जो कि आज भी उसकी बिल्डिंग में देवनागरी ज़बान में सब लिखा हुआ है, लेकिन जंग अखबार का दफ्तर है वहाँ पे। तो पाकिस्तान में ये खाली लाहौर नहीं, पूरा पाकिस्तान मन, मंदिरों की और भगवानों की सरजमीन थी जिसको कि कन्वर्ट कर दिया गया है मस्जिदों में, मदरसों में और दूसरी चीज़ों में। तो <clears throat> मैं समझता हूँ कि खाली लाहौर की बात नहीं है। और हम जब छोटे-छोटे थे ना, तो हमारे दादा के घर जहाँ पे मेरी पैदाइश हुई, हम जॉइंट फैमिली में रहते थे, तो हमारे दादा के घर के सामने एक पीपल का दरख्त था और उसके पीछे एक छोटा-सा मंदिर बना हुआ था। और रोज़ शाम को हिंदू औरतें आती थीं साड़ी पहन के, थाली हाथ में लेके पूजा पाठ होती थी। हम भी वहाँ पे घुस जाते थे प्रसाद खाने के लिए, कभी बर्फ़ी का टुकड़ा मिल जाता था, कभी क्या होता था।
जी।
बाद में जब मैं कुछ सालों के बाद जब मैं बड़ा हो गया, हम अलग रहने लगे, फिर पाकिस्तान से बाहर गया मैं। जब पाकिस्तान से बाहर जाने के बाद मैं वापस पाकिस्तान गया तो मैंने देखा कि दादा के घर गया अपने, तो वहाँ सामने मंदिर नहीं था। तो ऐसे गली-गली में मंदिर हुआ करते थे, वो सब गायब हो गए।
mishra जी मैं आखिरी लेना चाहूँगी और आरिफ साहब आपके लिए भी है ये, आप भी देखिए इस पे अनिकेत राज हैं, ये कहते हैं बाबरी मस्जिद नहीं बल्कि शाह बानो केस मुसलमानों की आइडेंटिटी को जिंदा रखने के लिए जरूरी है। देवबंद कट्टरपंथ की ओर इशारा करता है और कुछ प्रतिशत बच्चे उसको आंखों से लगाकर पूजने को बाध्य, बाध्य किए जाते हैं, बाध्य किए जाते हैं।
बाध्य।
जी, शाहबानो केस तो आरिफ साहब आपको पता ही है।
नहीं पता।
अच्छा mishra जी आप थोड़ा एक्सप्लेन कर दीजिए।
हाँ। देखिए अनिकेत ने जो ये बोला है, आरिफ सर आप भी इसको सुन लीजिएगा। एक्चुअली हुआ क्या था, शाहबानो बहुत वृद्ध हो गई थी, एकदम बुढ़ापे में उनके हस्बैंड ने उनको तलाक दे दिया।
और ये राजीव गांधी सरकार के टाइम की बात है वो।
वो गई सुप्रीम कोर्ट,
जी
हाँ हाँ, वो गई सुप्रीम कोर्ट, ये बोली कि भाई बुढ़ापे में मेरा गुजर बसर कैसे होगा। सुप्रीम कोर्ट ने उनके फेवर में जजमेंट दिया कि ये वाजिब नहीं है तलाक और इनको जो है खर्चा पानी दिया जाए। अब तुष्टीकरण इतना था कि सरकार कहीं हमारी चली न जाए, मुसलमान नाराज न हो जाए, एक बिल ला करके नया नियम नया कानून बना दिया गया, सुप्रीम कोर्ट के फैसले को पलट दिया गया और ये बोल दिया गया, एक नियम बन गया, कानून बन गया कि हाँ जी ये तलाक वाजिब है। तो ये एक बहुत ही माइलस्टोन था। माइलस्टोन ये था कि उस वक्त इसमें बहुत चर्चा हुई और सुप्रीम कोर्ट ने जो इनिशिएटिव लिया था, धर्म को आप छोड़ दीजिए, इंसानियत के नाते, मतलब मैं इसको बोलूंगा कि yes really it was a justice, जो कि आप देखिए हमेशा ये होती है कि भाई जस्टिस मिलना चाहिए, हम जिसके लिए जाते हैं वहां पे ये हुआ। लेकिन क्राउड तंत्र जो होता है, भीड़ तंत्र के कारण सरकार प्रेशर में आ गई, तो ये नियम वहां पे बदल दिया गया। केवल देखिए मैं यही बोलता हूं, आप सारी चीजों को छोड़िए। अभी एक सवाल उठ रहा था कि भाई कैसे चीजों को मैनेज किया जाए, आ, इसके शाहरुख खान को मध्यस्थता, ये मध्यस्थता वगैरह कुछ नहीं। जो फैक्ट है वो फैक्ट है, इंसानियत, राष्ट्र, ये सब चीजें पहले होंगी। आप किसी भी कौम के हैं, अगर फैक्ट फाइंडिंग होती है उसके बेसिस पे जजमेंट होना चाहिए। मध्यस्थता करते करते राम मंदिर का तो 500 साल बीत गया ना, और 500 साल आप और मध्यस्थता कर लेते सोल्यूशन नहीं निकलता, क्योंकि मध्यस्थता में जो दूसरा पक्ष है वो बड़ा चालाक है साहब, उसको पता है कि चीजों को लिंगर ऑन कैसे किया जाता है। तो यहाँ पे जहां बिगड़ैल टाइप के लोग रहते हैं वो मध्यस्थता से काम नहीं चलता है, क्लियर कट आपको डिसीजन लेना है, ये करना है, ये सही है, ये गलत है। जब तक हम ये आइडेंटिफाई नहीं करेंगे सॉल्यूशंस नहीं निकलेगा, वो लिंगर ऑन होती जाएंगी प्रॉब्लम।
जी।
उसकी अभी एक वीडियो मैंने शेयर की थी दो तीन दिन पहले ट्विटर पे, वो कहता है कि वो लोग जो कहते हैं कि इस्लाम अमन का मजहब है, उन्होंने इस्लाम को कमजोर किया, इसलिए कि इस्लाम अमन का दर्स नहीं देता। इस्लाम तो फैला ही तलवार के जोर पे। उसने कहा कि नबी पाक ने जब चालीस साल की उम्र में मक्का में नबूवत का ऐलान किया तो पहले तेरह साल वो मक्का में रहे तो सौ मुसलमान हुए थे खाली तेरह साल में सौ मुसलमान। उसने कहा कि जब वो मदीना हिजरत कर गए तो दूसरे साल से जिहाद शुरू हुआ, लाखों मुसलमान हो गए, इसलिए कि तलवार के जोर पे हुआ। उसने कहा इस्लाम फैला ही तलवार के जोर पे है। इस्लाम का लफ्जी मतलब होता है सलामती, लेकिन लिटरली जो इस्लाम इस्लामी खिला, खिलाफतें हैं वो सिर्फ तलवार पे फैली है। भारत में कहा जाता है कि सूफीज्म, सूफियों ने इस्लाम फैलाया, बिल्कुल गलत है, बिल्कुल गलत है। सूफियों ने इस्लाम का एक ड्रामा रचाया। भाई सबसे बड़े सूफी इस भारत में अजमेर नगरी के ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती हैं। उन्होंने राणा महाराणा प्रताप सिंह या किसको गिरफ्तार करवाया था गौरी के हाथों, तो जिहाद का हुक्म दिया है
जी।
पृथ्वीराज चौहान, पृथ्वीराज चौहान,
ने और जी और निजामुद्दीन औलिया ने, ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती ने, इन सब ने मुख्तलिफ मौकों पे अपने पैरोकारों को जिहाद का हुक्म दिया है।
जी, जी।
तो भाई साहब जिहाद और इसके बगैर इस्लाम नहीं फैला। आपने कहा चौदह सौ साल में कोई साल ऐसा आया कि अमन का साल हो, तो मैं समझता हूं कि जब तक इस्लाम करंट फॉर्म में है चौदह सौ साल से, तब तक तो इसमें कोई आप अमन की उम्मीद छोड़ दें।
जी।
आपको इस्लाम में रिफॉर्म्स लानी होंगी।
चलिए आज हम अपनी चर्चा को यहीं पर खत्म करते हैं और अपने गेस्ट का मैं धन्यवाद करती हूँ। आरिफ साहब बहुत बहुत शुक्रिया, आपने इतना वक्त निकाला, इतनी बेहतरीन चर्चा।
thank you.
और बहुत सारे सवालात हैं, वो आप बाद में जब वक्त लगेगा आप देखिएगा।